पच्पन से हमारी सब की ये प्रोग्रामिंग करी गई है पच्पन से ही कॉंपिटीशन की और कमपारिजन की स्कूल में कॉंपिटीशन, घर में कॉंपिटीशन, भाई भेन का आपस में कॉंपिटीशन वो बहुत अच्छा है बढ़ाई में, तू बिल्पिल बेकार है वो कितना अच्छा खेलता है, तू क्यों नहीं खेल पाता वो कितना अच्छा दिखता है, तू इतने अच्छी क्यों नहीं दिखती Competition and comparisons इससे हुआ क्या? हमारे mind की programming हो हम चहा करके भी इस दुनिया को बिना किसी competition के बिना अपने आपको किसी और से compare किये, देखी नहीं समते या तो हम किसी को अपने से compare करेंगे, उसको अपने से उपर बिठा देंगे या उसको अपने से नीचे गिरा देंगे इस programming को अगर तोड़ना है, तो एक सवाल को बीच में लगाना ही नहीं हो उसके बिना इस programming नहीं टूट साथ आप autopilot पे चलते ही चले जाओगे, फसते ही चले जाओगे, आपको समझ ही नहीं आएगा कि मेरी तो आपके अंदर एक डिजायर उठेगा उस लेवल पे, बनकि डिजायर नहीं सबसे पहले एक विश हुठेगा कि काश मेरे पास भी एक ऐसी बड़ी गाड़ी हो अब इविश दीने जैसे से आप उसकी गाड़ी को देखते चले जाओगे, उसके बारे में सोचते चले जाओगे, यह डिजायर में अब देखो इजायर किस तरीके से फसाएगा आपको, कि आपने उसके वो गाड़ी देखी और आपके अंदर डिजायर उठा, कि मुझे यह और आपका दिमाग चलना शुरू हो कि, मैंड में इमाजिनेशन जाने शुरू हो, कि मुझे यह चाहिए, यह चाहिए, आपने रास्ते निकालने शुरू करती है, इन डिजायर के अगाटिंग, मैंड आटोमाटिकली रास्ता निकालता है, कि अब यह कैसे मिल सकती है, चल् आपकी इतनी capacity नहीं है उस गाड़ी को afford करने की, लेकिन desire बहुत strong था, तो उसने वो करवा दिया काम आपसे, अब जैसी आपने finance कराई, आपकी जो savings थी वो भी उसमें लग गई, प्लस monthly installments बन गई, आपकी salary का एक बहुत बड़ा हिस्सा, 20 या 30 परसंट उस installments में जाने लग सोचो, अगर आपके boss को इसके बारे में पता लग गया, तो वो क्या कर सकता है, उसको ये समझ आ जाए, कि आपके अंदर इस गाड़ी को खोने का डर है, कि अगर किसी वज़े से मेरी गाड़ी मेरे हाथ से चली गई, तो मैं क्या करूँआ, इस society में जा करके कैसी अपनी श ले जा रहे हैं उस गाड़ी से, और उस चिपकने की वज़े से क्या हुआ, उस डिजायर की वज़े से क्या हुआ, अब आप पूरे के पूरे ट्रैप में फस्ते चले गाड़ी का इसे और बहुत सारे एक्जांपल से, और हुआ क्या, कि जैसी उस boss को इस समझ आया, कि अब आप इस नौकरी को छोड़ना अफोर्ड नहीं कर सकते, अगर आपने छोड़ी, तो आपकी इंस्टॉर्मेंट चितनी ज्यादा हैं इस गाड़ी की, क्या प्रॉब्लम में आ जाओ, तो आपको बहुत क्या बोलेगा आपको, कि आपको डेली दो से तीन घंटा ओवर टाइम बढ़ना है, क्या मना कर पाओगे, यह सन हो, नहीं कर सकते, आप फस गए हो, और आप इस चीज को समझ नहीं पाओगे, आप फसे किसकी वैसे हो, आपके अंदर डर पनपेगा, कि अगर मैंने जॉब छोड़ दी, और तीन-चर महने तक मुझे कहीं और जॉब नहीं मिली, तो मेरा क्या होगा, यह मैं कहां से दूँगा, मेरे घर के खर्चे कहां से निकलेंगे, यह कैसे होगा, वो कैसे होगा, फसते चलेंगे, आपके अपने डिजायर ने बॉस के थुरू आपको फसा दिया, और उसके बाद में, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते चले जाओगे वहाँ पर जितना आपका torture होगा, वो torture आकर कि आप निकालोगे अपने घर पे, अपनी फैमिली पर गुस्ता करोगे तो मैं पता नहीं है मेरे पर कितना pressure है मेरे पर कितना stress है, इस stress को create किस ने किया जहां आपके desires की वजए से आपने अपनी चादर से जादा पैर फैलाए प्रॉब्लम शुरूब अब सोचो इसमें करना क्या है, इस situation से कैसे निकल सकते हैं कि जिस वक्त हमारे अंदर ये desire उठे कि मुझे भी ये बड़ी गाड़ी चाहिए जा कुछ भी चाहिए, तो अपने आप से रुक करके पूछना है क्या सच में मुझे चाहिए? क्या सिर्फ कंपारिजन की वज़े से, कॉंपिटीशन की वज़े से मैं अन्नेसेसरी अपने उपर एक प्रेशर क्रियाट करूँ जहां आपने सवाल पूछा, आप इस पूरी की पूरी प्रॉब्लम से एक सेकंड में भारा आपकी इंटेलिजन्स पीच में आदे, वो आपको बचा सकते है फिजायर को उठने से पहले ही आपने खत्म करते है आपने काम मुझे काड़ी नहीं चाहिए, मुझे आज़ादी चाहिए I need freedom कि अगर मुझे उस जॉब में मज़ा नहीं आ रहा और मुझे लात मार दी पड़े उस जॉब को तो मैं एक सेकंड भी ना लगाओ लात मार दू मुझे एक stress free life चाहिए, मुझे एक tension free life चाहिए, इन सब में कोई trap नहीं है जा हम चीजों से जा करके जुड़ गए, महां पर trap ये trap